नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एकदम कुरकुरे मज़ेदार कुंद्रू फ्राई। अगर आप दाल चावल के साथ लेते हैं या रोटी के साथ, कभी ऐसा लगता है ना कि सब्ज़ी आज अच्छी नहीं बनी है या आपको थोड़ी कम पसंद आती है, तो आप ये कुंद्रू फ्राई बना सकते हैं। इस बहाने आप कुंद्रू भी खा लेंगे और ये सच्ची में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो 500 ग्राम मैंने कुंद्रू ले लिया है। इसे काफ़ी लोग Tindora भी कहते हैं। इसे मैंने पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है और इसे देखिए इस तरह से ऊपर नीचे से थोड़ा सा काटने के बाद लंबे लंबे पतले पतले टुकड़ों में काटेंगे। फिर इसके अंदर स्वाद के अनुसार नमक, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच इसके अंदर मैंने धनिया पाउडर डाला है, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला, आधा कप चावल का आटा और आधा कप बेसन, एक चम्मच जितनी अदरक लहसुन की पेस्ट और इन सभी चीज़ों को हम सबसे पहले अच्छे से मिलाएंगे। अब देखो इसके अंदर जो भी मैंने नमक और मसाले डाले हैं आप अपने स्वाद के अनुसार वो डाल सकते हैं। अच्छे से देखो सबसे पहले सभी चीज़ों को मिला लो, फिर बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना है और अच्छे से मिलाते जाना है। बस उतना ही पानी डालना है ताकि ये सारी चीज़ें, ये जो, अ, कुंदरू है उस पर अच्छे से चिपक जाए। समझ लो 5 से 6 चम्मच जितना ही पानी लगेगा। अब इसके लिए ना मैंने पहले से ही तेल गरम करने रख दिया था। अच्छे गरम तेल में देखिए ये जो कुंदरू है एक एक करके इसी तरह से हाथों से छोड़ते जाना है और एकदम ये कुरकुरे हो जाए, एकदम अच्छा कलर आ जाए, तब तक इसे आपको फ्राई कर लेना है, यानी कि तल लेना है। बीच-बीच में इस तरह से चलाते भी रहना और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर भी आ रहा है और एकदम ये कुरकुरे हो रहे हैं। सच्ची में ये खाने में इतने टेस्टी लगते हैं ना, जितनी तारीफ़ करूँ उतनी कम है। तो बस इसी तरह से हम बाकी बचे भी गरम-गरम तेल में डालेंगे और तेल में डालते समय आप अपना ध्यान रखना और अच्छे से प्लेट में निकाल लेना। अब उसी गरम तेल में हमें डालनी है कच्ची मूंगफली। ये मैंने डाली है, अ, 2 से 3 चम्मच जितनी, और ना 4 से 5 हरी मिर्ची को डंठल के साथ ही ना कट लगा लेना ताकि ये छींटे ना उड़े, इसे भी डाल देना और इन दोनों को अच्छे से आपको तल लेना है, यानी कि फ्राई कर लेना है। देखो मिर्ची का कलर भी बदल गया है और मूंगफली भी अच्छे से हो गई है और इसे भी हम इस तरह से कुंदरू के ऊपर ही डाल देंगे। और यहाँ पर अब मैंने एक बड़ा सा बर्तन ले लिया है, इसके अंदर ये सारी चीज़ें हम डाल देंगे। साथ ही साथ थोड़ा सा आमचूर का पाउडर डालेंगे, चौथाई चम्मच, चौथाई चम्मच भुना ज़ीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और बस इसे हमें अच्छे से मिला लेना है। बनकर तैयार है ये बढ़िया सा एकदम चटपटे मज़ेदार कुंदरू फ्राई। अब देखो वैसे तो बच्चे हो या बड़े कुंदरू खाना पसंद नहीं करते हैं सब्जी, तो आप ये बना सकते हैं, उन्हें पता भी नहीं चलेगा और अगर पता भी चलेगा ना तो वो मज़े से खाएंगे। इतने कुरकुरे और इतने टेस्टी लगते हैं ना, तो आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई करना। और यहाँ तक आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.